व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान काल के वश में प्राणी कभी नर्गों में जाते भोग जो भोगने होते भोग संसार में आते पिता दादा पर दादा मानानी पर नानी इनहीं के पित्र यग्यकों तत पर रहते ग्यानी बड़ी श्रधा से श्राध का होता पूर्ण विधे विधान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान श्राध है बार तरह के पढ़ी तो ग्रंथ बताते किया हर रोज जो जाए नित्य श्राध कहलाते तिल जल धान्य दूध फल सेहों पितर सेवा त्रिप्ति पित्र देव की कराए ब्राम्हन देवा मृत व्यक्ति की तिथी किदी नहीं कारिये बने महाँ व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान रात को श्राध न कीजे सूर्य करते मनाही दोनो संध्याओं में समेना सही बताई अपने मात पिता का यहां जो श्राध न करता नरक को प्राप्त करेवो शूकर बनकर फिरता पित्तर गऊ ब्राम्हन देव को इश्ट देव लो माँ व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान पेतर कार्ये मेधन औरत का नलगाना वेद का पाठी पंडित केवल घर बुलवाना मात्र श्राध दो पहर ब्राम्हन आठ बुलाईए दूध गंध तिल कुष्प से अरधै देना चाहिए प्रदक्षिणा की संग दीजी भोजनवे मेश्ठा व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान चोरस बना की मंडब प्रदक्षिणा उसकी करना कुर्वाग्र कुषा पुष्प से पूजन कर किसी मरना कुल की पेत्र माताएं प्रेम से याद ही कीजे विधि जो श्राध कर्म की प्रेम से श्राध ही कीजे जिन की मना ही काम न कीजे इतना रखियो ध्यान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान धरा पे जितने तीरत सभी में गंगा उत्तम मुक्ती और भक्ती दे गंगा सागर संगम यहाँ पितर अपने का जो पिंडदान कराएं अभिष्ठ किसे धी मिलती पाप कोई रहना पाएं महातीर्थ में पितरों वास्ते करते मनशस्ना व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान काशी परमतिर्थ है यहाँ शंकर का वासा केशव शाम सुदर भी करे दिव्य प्रकाशा प्राणी जो भी आकर करे तितरों का थरपण श्राध से मुक्ती पाते विप्रजन करते पूजन प्रभास तीर्थ भीष्रेष्ठ तम जहाँ सोम रात भगवान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान गदाधर रूप में विष्णों है गया तीर्थ में रहते यही है पुण्य शित्र वचन ब्रम्हा जी कहते यहां पिंडदान श्राध यग्यर पित्रों का जो कराए नर्क से मिले छुटकारा ब्रम्हा के लोक में जाए गया में जिनका अश्राध हो जाता उनका हो कल्या व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्याद मरे जो सर्प का काटा मरे पशुचोर ग्वारा मरे संसकार रहित जो मिले जिननर्क ग्वारा गया में श्राध कर्म से बंधन से मिले मुक्ती स्वर्ग को चले वो जाते श्राध फल देती भक्ती महपातक के पाप न रहते मिलता स्वर्ग स्वाद व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्याद पेत्र रिण से मुक्ती श्राध के फल से मिलती एक इस पीड़ी मनुष की श्राध से स्वर्ग को चलती पल्गु मुख भाग है है तीर्थ जितने सारे श्राध कर्म अक्षैवट में स्वर्ग के खोले वारे कुरुक्षेत्र पिंडारा पिहवा पने वोक्ष के धाद व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्याद गया तीर्थ है ऐसा श्राध दिन रात कराईए स्वर्ग रोहन की सीड़ी पितर की आप बनाईए पित्र रिशी देवता यही रिन तीन बताते गया में श्राध कराके रिनों से मुक्ति पाते पित्रों का उधार हो जाता लिखते ग्रत पुराद व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्याद प्रेत की योनी छूटे पितर पा जाए मुक्ति श्राध हम करे विधी से सफल हो जाए युक्ति पिंड का संकल्प करके पित्र कर श्राध कराईए पिता दादा पर दादा सभी को मोक्ष दिलाईए पित्र यग्य से प्राणी होता सुखी बड़ा धनवाद व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान पेतर दुखी हो कहते अगर कोई होगा हमारा श्राध पिंड दान करेगा दर्क से मिले छुटतारा दर्क में दुख हम भोगे बात ये विरला जाने स्वर्ग में मिले ठिकाना दर्द ओलाद पहचाने पितरों का उधार कराती है उनकी संता व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान ब्राम्हन घर पे बुलाओं श्राध का करम कराओं जैसिश्रधा दान की दान देशीश नवाओं तीन पिंड देने चाहिए पिंडों के अधिकारी पिता दादा पर दादा कहें ये दुनिया सारी मंत्र उचारण करके रही फितरों का हवान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान पिंड के दान से प्रसन पितर होते हमारे करे फिर पितर किरपान आज सिध होते सारे गुरू मेरे कहे करण सिंग परमगति पितर पाते कमल सिंग पितर खुश हो वस्त्र भूजन चाहते व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान व्यास जी ब्रम्हा से ले ग्यान कमल से ले ग्यान झाल झाल